हेलो नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर से स्वागत है हमारे इस यूट्यूब चैनल पर आपका। और आज हम डिस्कस करेंगे समायोजन के टॉपिक पर। उम्मीद करता हूँ पिछली वीडियो भी आपको अच्छी लगी होंगी और अच्छी लगी हैं तो हमारा चैनल लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर करें। दोस्तों आज हम बात करेंगे जो हमारा टॉपिक है समायोजन, उसके ऊपर और साथ में जानेंगे कि समायोजन होता क्या है, इनके किस तरह से हमें करना चाहिए, क्या-क्या इनके प्रकार हैं, हमारे जीवन में आने वाले जो भी सिचुएशंस होती हैं उन सिचुएशंस पर भी हम बात करेंगे कि किस तरह की सिचुएशंस आती हैं और किस तरह की उन सिचुएशंस में इंसान कार्य करता है। तो दोस्तों समायोजन क्या होता है, पहली बात तो ये आती है हमारे मन में। समायोजन दोस्तों आपको मैं बताना चाहता हूँ कि जिस तरह से इंसान कोई कार्य करता है, अनेकों कार्य करता है जीवन में, आप सभी जानते हैं। उन अनेकों कार्यों में कुछ परिस्थितियां ऐसे आती हैं जब हम दुखी हो जाते हैं या कुछ कंडीशन ऐसी होती हैं जब हमें कुछ नहीं पता होता कि हमें क्या करना है। उस समय उन परिस्थितियों के अनुसार जो हम सामंजस्य स्थापित करते हैं उसी को ही समायोजन कहते हैं। चलिए मैं आपको एक परिभाषा देकर बताता हूं। जैसे कि स्किनर ने कहा था कि समायोजन क्या है, एक अधिगम है। समायोजन क्या है, एक अधिगम है। इट मीन्स कि समायोजन क्या है, सीखना होता है। समायोजन क्या होता है दोस्तों, सीखना। दूसरी बात आती है कि जिस तरह से हम बात करें समायोजन के बारे में, एक और आप ऐसे भी याद रख सकते हो बोरवेल। बोरवेल का मतलब बै का बोरिंग और वेल का वेल्ड और लेग का लेग फील्ड। इन तीनों ने मिलकर एक बात कही थी कि समायोजन क्या है। समायोजन एक, उन्होंने बताया कि समाज के अंदर जो भी हम कार्य करते हैं, हमारे सामने जो परिस्थितियां आती हैं उसी के अनुसार अपने आप को सामंजस्य स्थापित करते हैं उन परिस्थितियों से निपटने के लिए, उसी को ही हम क्या कहते हैं, समायोजन कहते हैं। दूसरी चीज़ अब बात करें दोस्तों आगे की, तो देखिए समा जब हम समायोजन करते हैं ना, तो उस जब समायोजन की आवश्यकता तब पड़ती है जब हमारे सामने कुछ ऐसी कंडीशंस होती हैं जो हमें फेस करनी पड़ती हैं। लेट्स वी टॉक अबाउट. तो देखिए सिचुएशंस क्या है, पहली है तनाव। आपने आपके जीवन में तनाव देखा होगा जब कई बार आप तैयारी करते हैं, पेपर नज़दीक होते हैं, आपको कुछ समझ नहीं होता कि मैं क्या करूं क्या नहीं करूं। ऐसी स्थिति में हम तनाव को फेस करते हैं और उस समय अगर हम सामंजस्य नहीं कर पाते, मतलब अगर उस तनाव से निपट नहीं पाते, तो इंसान क्या हो सकता है, दिवालिया भी हो सकता है, मानसिक रूप से परेशान भी हो सकता है, पागल भी हो सकता है। मतलब हमें समायोजन करना ज़रूरी है। दूसरा है दबाव। दबाव भी आप सभी जानते होंगे, कई बार प्रेशर होता है, कोई काम का हो सकता है, आपके ऑफिस में कोई काम का प्रेशर हो आपके ऊपर, उस स्थिति में भी हमें समायोजन करने की बड़ी ज़रूरत होती है, क्योंकि हमें पता नहीं होता कि मैं क्या करूं क्या नहीं करूं। कई बार आपको ज़्यादा काम मिल जाता है और आप समझ नहीं पाते, तो यही तो बात है कि हमें कोई भी कार्य कल पर नहीं टालना चाहिए। दबाव से निकलने के लिए आपको सामंजस्य की ज़रूरत पड़ती है। एक इसमें आती है दमदव की स्थिति। दोस्तों, दमदव मतलब दो कामों में फंस जाना। कई बार क्या होता है, हमें ये समझ में नहीं आता कि मैं ये काम करूँ या वो करूँ, तो दो कार्य ऐसे होते हैं जिसमें आप फंस जाते हैं। ऐसी स्थिति में भी हम क्या है, सामंजस्य करने की आवश्यकता पड़ती है। तीसरा, चौथा पॉइंट आता है दुश्चिता। देखिए दोस्तों, दुश्चिता क्या होती है? जब आप कई बार परेशान होते हैं, दुखी होते हैं, तो आप और वो दुखी किस लिए होते हैं पता है? आप पीछे की बातों को सोचकर, यानी जो अचेतन मन की बातें होती है वो चेतन मन में समा जाती हैं। यानी जो पीछे की बातें होती हैं उनको दोहरा दोहरा कर हम पीछे भूतकाल को दोहरा कर दुखी हो जाते हैं। ऐसी स्थिति में इंसान क्या चाहता है कि उसके साथ कोई न कोई हो, वो अकेला नहीं रहना चाहता, ये आपकी psychology कहती है। After that comes next point, that is की भगनाशा। भगनाशा क्या होती है दोस्तों? भगनाशा एक ऐसी दशा होती है जो आजकल देखी जाती है। रीट का आप एग्जाम दे रहे हैं और बहुत से बच्चे ऐसे हैं जो अभी तैयारी कर रहे हैं, और उसमें आपने देखा होगा कुछ एक इंसान ऐसे भी हैं उन स्टूडेंट्स में से जिन्होंने दो या तीन या चार बार पेपर दे दिया, लेकिन उनको अभी भी नौकरी नहीं मिल रही। तो वो क्या करते हैं ऐसी परिस्थिति में, कहते हैं कि मेरी तो किस्मत ख़राब है, मेरा ये है, मेरा वो है, मतलब कुछ अलग ही सोचने लग जाते हैं। इसी चीज़ को ही हम क्या कहते हैं, भगनाशा कहते हैं। तो दोस्तों, क्या इनको निपटने के लिए भी कुछ उपाय हैं? बिल्कुल हैं। चार तरह के उपाय आपको समा, जो psychology है उसमें बताए जाते हैं। वो चार उपाय कौन-कौन से हैं, I will tell you. वो चार उपाय, पहला है प्रत्यक्ष उपाय, दूसरा है अप्रत्यक्ष उपाय, तीसरा है क्षतिपूर्वक उपाय और चौथा है आक्रामक उपाय। चलिए पहले बात करते हैं प्रत्यक्ष उपाय क्या होता है। प्रत्यक्ष मतलब आंखों देखा, आपने सामने कोई चीज़ हो, ठीक है दोस्तों। जैसे कि एज एग्जांपल अगर हम बात करें, पहला जो आता है प्रत्यक्ष उपाय के अंदर वो है बाधा का निवारण। कई बार हमारे अनेक सामने बाधाएं आ जाती हैं, हम सोचते हैं यार मैं ये काम कर रहा हूँ तो हो सकता है कोई चीज़ अड़चन डाल रही हो, जैसे हम किस्मत को दोष देने लग जाते हैं, हम ब्राह्मण को हाथ दिखाते हैं, इस तरह की सिचुएशन आ जाती है। और कुछ एक लोग बाधा को निवारण करने के लिए काला टिक्का भी लगा लेते हैं अपने माथे पर, छोटे बच्चों को देखा होगा, तो ऐसी तरीके अपनाते हैं। दूसरा है मार्ग परिवर्तन। इसके अंदर क्या होता है दोस्तों, मार्ग आप जैसे कि आप नौकरी लगना चाहते हैं लेकिन आप बार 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 ए ग्रेड की तैयारी कर रहे हैं, ए ग्रेड में नौकरी मिली नहीं, तो आप अब क्या सोचेंगे कि नहीं यार इससे बेटर है हम तो बी ग्रेड की ही ले लें, यानी छोटी नौकरी ही ले लें, तो उसकी अब तैयारी करना शुरू कर देते हैं। तो यही है मार्ग परिवर्तन, इससे भी आप सामंजस्य बनाते हैं। तीसरी चीज़ आती है हमारा कार्य प्रतिस्थापन। ये क्या होता है, देखिए कई बार आ, सेम सिचुएशन होती है। कार्य प्रतिस्थापन क्या होता है, जिस तरह से आप काम को ही बदल देते हैं।
ठीक है, मार्ग परिवर्तन तो हमने बोला कि वो नौकरी छोड़ के, जैसे कि मार्ग परिवर्तन में एक ऐसा भी आप आ, अन, काम में ले सकते हैं दोस्तों, जैसे कि मान लीजिए आप ए ग्रेड की बजाय आप चाहे मान लीजिए क्लर्क की भर्ती की परीक्षा तैयारी कर रहे हैं तो वो मिली नहीं, तो आपने क्या कर दी, कोई छोटी नौकरी देखने का प्रयास कर दिया डी ग्रेड की, तो सेम वही कंडीशन उसमें। लेकिन कार्य स्थापन में क्या होता है, यहाँ आप काम बदल देते हो, काम बदल देते हो नौकरी, जैसे कि मान लीजिए आप टीचिंग लाइन में जाना चाहते हो और वहाँ लेक्चरार बनने की आपकी कोशिश है, लेकिन आपको लगता है कि इसमें कामयाबी नहीं मिल रही, तो फिर आप लेक्चरार की जगह जो जेबीटी है, सॉरी बीएड है, ऐसी परिस्थितियों में भी आप नौकरी की तैयारी करना शुरू कर देते हैं। तो ये कार्य पूर्ति स्थापन हो जाता है, क्योंकि कोई काम मिल जाए सेम उसी जगह पर, यही हम सामंजस्य स्थापित करते हैं। एक होता है दोस्तों निष्कर्ष। निष्कर्ष क्या होता है? निष्कर्ष यानी दो, आपके सामने कई बार आपने देखा होगा, आपने फॉर्म अप्लाई किए हैं और दो पेपर होंगे एक ही तारीख को, यानी आपका रीट का भी एग्जाम एक ही तारीख को और सीटेट का भी उसी तारीख को दे दिया सरकार ने। तो आप क्या करोगे, उस समय आप निष्कर्ष निकालेंगे कि कौन सा मेरे लिए इंपॉर्टेंट है और कौन सा नहीं है। उस स्थिति में आप क्या करेंगे, एक चीज़ को चुनाव करेंगे, तो उसी कहते हैं हम सामंजस्य, और वो है निष्कर्ष का। ठीक है दोस्तों, ये तो थे प्रत्यक्ष उपाय। अब बात करते हैं हम अप्रत्यक्ष उपाय के ऊपर। अप्रत्यक्ष उपाय वो चीज़ें होती हैं, प्रत्यक्ष मतलब आंखों देखी और अप्रत्यक्ष जो आंखों नहीं देखी हो कोई चीज़, ऐसे समझ लीजिए। अप्रत्यक्ष उपाय जो हमें दिखाई नहीं देते। ऐसे उपायों में सबसे पहले आता है दिवा सौंपन। कुछ लोग आपने देखा होगा कि नौकरी तो लगना चाहते हैं, लेकिन कई बार उनको वो चीज़ें जो जीवन में चाहते हैं वो मिलती नहीं है। लेकिन वो फिर क्या करते हैं, यार काश मैं प्रधानमंत्री होता, काश मैं सचिन तेंदुलकर होता, काश मैं विराट कोहली होता। ऐसी चीज़ें वो करते हैं अपने लाइफ में, ऐसी चीज़ें सोचते हैं अपने जीवन में, तो वो ही दिवा सौंपन कहलाता है। एक होता है सामंजस्य करना नकारने के थ्रू। नकारने का मतलब क्या होता है, जैसे कि कोई काम करते हैं और उनकी योग्यता ही नहीं होती उस चीज़ में। जैसे कि मान लीजिए लेक्चरार की भर्ती निकली है, अब आपके पास लेक्चरार की भर्ती निकली है तो कम से कम एमए तो होनी चाहिए कि नहीं चाहिए? बिल्कुल होनी चाहिए। तो वो जब आप किसी को कहोगे यार तू लेक्चरार का फॉर्म फिल कर दे, आपको पता नहीं है, वो कहता ना अरे मेरे कोई काम के लिए नहीं है, मैं तो बीएड ही लग जाऊंगा, क्योंकि भाई साहब के पास डिग्री नहीं है तो फिर लेक्चरार लगेगा कैसे? तो ये इस तरह से नकार कर वो अपने आप को सामंजस्य स्थापित करते हैं। करना भी जरूरी है, दिमागिया रूप से पागल न हो, मानसिक रूप से परेशान न हो, तो ऐसी स्थिति में हमें आ, क्या करना चाहिए, सामंजस्य करना चाहिए अपने आप के साथ। तीसरी चीज़ आती है दोस्तों, जिस तरह से मार्ग मार्गतीकरण। जिस तरह से क्या होता है, मार्ग का मतलब एक ऐसी सिचुएशन होती है जो कार्यों के अंदर मार्गतीकरण हम करते हैं। जैसे कि समाज में बहुत से ऐसे रूल होते हैं जो आ, आने वाले पाँच से सात साल बाद धीरे धीरे संस्कृति को बदलाव में लाते हैं, धीरे धीरे संस्कृति बदलती जाती है। क्योंकि आप इंडिया में देख सकते हैं पहली वाली संस्कृति गांव में जो आज है वो नहीं है। तो क्या होता है, पहले क्या था कि जो अंतर्राज्यीय थे वहाँ विवाह नहीं होते थे, लेकिन सरकार ने कुछ रूल बना दिए समाज के अकॉर्डिंग, तो अब होने शुरू हो गए हैं। तो ऐसी स्थिति को ही हम मार्गतीकरण कहते हैं, या हम कह सकते हैं कि कुछ बदलाव हो। अगला आता है विक्षेपण। दोस्तों विक्षेपण क्या होता है? मतलब जैसे कि नच न जाने आंगन टेढ़ा, ये मुहावरा इस विक्षेपण पर स्टिक बैठता है, क्योंकि एक ऐसे व्यक्ति जिसको कुछ करना तो आता नहीं है, लेकिन खोट किसमें बता देता है, दूसरों के काम में। ऐसा करके सामंजस्य स्थापित कर लेता है कि यार मैं नाचता तो अच्छा हूँ लेकिन आंगन टेढ़ा है। एक ऐसा कभी हो सकता है क्या? नहीं, लेकिन वो खुद को, आत्मा को सांत्वना देने के लिए, अपने आप को सामंजस्य स्थापित करने के लिए ऐसी चीज़ें अपनाता है दोस्तों। तो ये इसी, इसी को ही हम क्या कहते हैं, मार्गतीकरण कहते, सॉरी क्या कहते हैं, जो नाचना विक्षेपण कह देते हैं। अगला आता है दोस्तों प्रत्यागमन। प्रत्यागमन और प्रतिगमन में फ़र्क है, थोड़ा सा ध्यान रखिएगा। प्रत्याग प्रतिगमन और प्रत्यागमन में फ़र्क है, ठीक है दोस्तों। तो हम बात करते हैं दोस्तों प्रतिगमन की। अब तो प्रतिगमन क्या होता है दोस्तों कि जो इंसान भूतकाल की बातों को सोचकर उसी को ही अपना लेता है और अपना दुख दूर, जो दुख है, जो दर्द है, वो उसको दूर कर लेता है, तो इसी को ही हम क्या कहते हैं, प्रतिगमन कहते हैं दोस्तों। क्या कहते हैं? प्रतिगमन कहते हैं। तो यही प्रतिगमन कहलाता है। After that comes next point, that is कि प्रत्यागमन। प्रतिगमन और प्रत्यागमन में फ़र्क है। ये तीन तरह के होते हैं दोस्तों। पहला होता है जो हम पलायन करते हैं, जैसे कि शहर होता है, लोगों को गांव में रोजगार नहीं मिलता तो पैसों के लिए शहर में पलायन कर जाते हैं, इसी को ही कहते हैं पलायन। एक तो ये सामंजस्य करना होता है प्रतिगमन में, यानी कहीं पर चले जाना। एक होता है पृथक्करण। कई बार देखा होगा अपने घर में कोई छोटी मोटी आपके साथ तू तू मैं मैं हो जाती है, उस स्थिति में जो अच्छा इंसान होता है वो क्या है, दो मिनट के लिए बाहर चला जाता है और उसका यही क्या कहलाता है, पृथक्करण कहलाता है। एक होता है विस्थापन। तो ये क्या होता है दोस्तों, जब कई बार आपने देखा होगा तू तू मैं हुई तो उस समय कुछ लोग बोलना बंद कर देते हैं आपको कुछ समय के लिए, इसी को ही हम कहते हैं क्या पर, क्या कहते हैं, पृथक्करण कहते हैं, ठीक, सॉरी विस्थापन कहते हैं दोस्तों, ठीक है। इसके बाद आता है विस्थापन, इसे उचित्यपन भी कहते हैं या विस्थापन जिसे हम सॉरी युक्तिकरण। तो युक्तिकरण क्या होता है देश दोस्तों, कई बार लोग क्या होते हैं, काम करना नहीं आता या कुछ बहाना निकाल लेते हैं, तो ऐसी स्थिति जैसे बुगला भगत होना, इसी को युक्तिकरण कहते हैं, क्योंकि कोई ना कोई युक्ति निकाल लेते हैं, बहाना ढूंढ लेते हैं कोई भी कार्य से बचने के लिए, तो सामंजस्य कर लेते हैं वो अपने आप के साथ ऐसा। एक होता है दोस्तों आत्मीकरण करना। आत्मीकरण क्या होता है, कई बार क्या होता है, एक लड़का है, मान लीजिए दसवीं में फेल हो गया, तो उसके पापा ने उसको डांट लगाई कि तू फेल क्यों हो गया, तो वो क्या कहता है कि सचिन भी तो दसवीं में फेल हुआ था, सचिन तेंदुलकर, लेकिन वो देखो कितना महान है। तो वो क्या है, ऐसे करके आत्मीकरण करता है, अपना क्या है सामंजस्य स्थापित कर लेता है।
तो ये स्थिति थी दोस्तों हमारी इसके अंदर। अब नेक्स्ट इसके अंदर एक पॉइंट, सॉरी नेक्स्ट जो हमारा आता है इसके अंदर जो हमारा है प्रत्यक्ष अप्रत्यक्ष के बाद आक्र क्षतिपूर्ति का उपाय। कई बार आपने देखा होगा जो लड़की कद से छोटी होती हैं वो ऊंची हील के पहनती हैं, इसी को ही कहते हैं क्षतिपूर्वक उपाय, क्योंकि वो लंबी लगने लग जाती हैं और ये ऐसा सोचती हैं कि ये क्षतिपूर्वक जो उपाय है वो अपना के अपना सामंजस्य स्थापित करती है, मतलब अपनी आत्मा को शांति प्रदान करती है। ऐसा होता नहीं है, जो छोटी है भैया वो छोटी लगेंगी, चाहे ऊंची हील के पहनो और चाहे कैसा ही पहनो, लेकिन वो अपनी आत्मा की शांति के लिए ऐसा करती हैं, सामंजस्य स्थापित कर लेती हैं। कौन सी? जो छोटी लड़कियां होती हैं। ये क्षतिपूर्वक उपाय हमारी psychology में हमें पढ़ने को मिलता है। आफ्टर that इसके अंदर प्रत्यक्ष उपाय क्या होता है? प्रत्यक्ष उपाय क्षतिपूर्वक में ये होता है, जैसे मान लीजिए आप इंग्लिश में कमजोर हैं, लेकिन इंग्लिश की ही गहन अध्ययन करके आपने उसमें क्या प्राप्त कर ली, बहुत बड़ी अचीवमेंट, यानी आप अच्छे नंबर लाने लग गए उसी में ही मेहनत करके, वो तो है प्रत्यक्ष उपाय क्षतिपूर्वक का। अप्रत्यक्ष क्षतिपूर्वक उपाय जो होता है वो ये है, जैसे मान लीजिए आपकी इंग्लिश कमजोर है तो आप मैथ में अच्छे अंक लेकर आएंगे, तो वो अप्रत्यक्ष क्षतिपूर्वक उपाय हैं। अगला आता है आक्रामक उपाय। आक्रामक उपाय क्या होते हैं? जैसे मान लीजिए दो बच्चों में प्रत्यक्ष आक्रामक उपाय और अप्रत्यक्ष आक्रामक उपाय। जैसे दो बच्चों में लड़ाई हो गई, आक्रामक उपाय क्या क्या है? पहला लड़का क्या है, एक दूसरे के घुसम घुसा घुसम घुसा, दे मार पे दे मार, दोनों एक दूसरे के ठोकेंगे, वो है आक्रामक प्रत्यक्ष उपाय, ठीक है, एक दूसरे पे ही निकाल लिया। एक होता है अप्रत्यक्ष, यानी मान लीजिए कई बार देखता है ना, आ, आ, एक औरत की और एक उसके हस्बैंड की आपस में लड़ाई हो गई, लेकिन गुस्सा किस पे निकालते हैं? लड़के पर। तो ये होता है, यानी वो क्या, वो कहावत है ना, गधे पर जोर चल, आदमी पर तो जोर चलता नहीं, फिर गधे का कान मरोड़े, तो सेम वही सिचुएशन इसमें पैदा हो जाती है। तो ये था दोस्तों हमारा आज का समायोजन का टॉपिक। इस, इस तरह से हम समायोजन करते हैं, ये बातें मैंने आपको बताई हैं। अब नेक्स्ट जो बात आती है दोस्तों वो इस टॉपिक में आती है मानसिक। मानसिक स्वास्थ्य दो तरीके के होते हैं। मानसिक स्वास्थ्य यानी सामाजिक रूप से हम किस तरह से हम व्यवहार करते हैं, यही तो क्या कहलाता है, मानसिकता कहलाती है। मानसिकता दो प्रकार की होती है, शारीरिक और मानसिक। देखिए जीवन में कहा जाता है शारीरिक मानसिक इतना, शारीरिक स्वास्थ्य इतनी बुरी बात नहीं है जितना कि मानसिक स्वास्थ्य आपका अगर अच्छा नहीं है तो सबसे बड़ी बुरी बात है। आपने नाम सुना होगा अरस्तु का, उन्होंने क्या कहा था कि स्वस्थ मस्तिष्क में स्वस्थ मनुष्य का, सॉरी स्वस्थ शरीर में स्वस्थ मस्तिष्क का निर्माण होता है, ये बात उन्होंने बोली थी। मस्तिष्क के बारे में जो मानसिक स्वास्थ्य के बारे में लाडेल भी क्या कहते हैं, लाडेल कहते हैं कि सामाजिक जीवन में जो हम जीना पसंद करते हैं ना, उसी को हम मानसिक स्वास्थ्य कहते हैं, जो सामाजिक जीवन में जीना पसंद करता है। वहीं पर ल्यूकियन नामक एक मनोवैज्ञानिक थे, उन्होंने क्या कहा कि दूसरों को जीना, खुद सुखी रहना, दूसरों को सुखी रहने देना, बच्चों का विकास करना, बच्चों को अच्छे भविष्य की तरफ लेकर जाना और बाकी जो जीवन बचा है उसको दूसरों के मतलब सामाजिक कार्यों में लगा देना ही क्या है, एक मानसिक स्वास्थ्य की क्या है, सबसे बड़ी पहचान है। दोस्तों इस बारे में आ, क्या है कि प्रमुख चीज़ें क्या होती हैं जिसका मानसिक स्वास्थ्य अच्छा होता है। देखिए वो सामाजिक होता है, वो सबसे प्रेम करता है, वो मिलनसार होता है, उसमें नेतृत्व की क्षमता बड़ी अच्छी होती है, वो कोई भी काम हो उसमें लगन से करता है, उसका जो सोचने का लेवल होता है वो भी बहुत बड़ा होता है। और अगर नैतिकता की बात की जाए तो वो भी बहुत अच्छी होती है। दूसरों के सामने अगर बोलने की बात की जाए तो वो भी एक अच्छा वक्ता भी कह हो सकता है। तो ऐसी चीज़ें होती हैं उनके अंदर। उच्च आकांक्षा स्तर भी होता है, कोई भी चीज़ को लेकर बड़े सपने होते हैं और अच्छा सोचते हैं, पॉजिटिव रहते हैं। ये बात इन अच्छे मानसिकता की पहचान होती है। दूसरी चीज़ है कि बालक को कौन सी चीज़ें हैं जो मानसिक स्वास्थ्य को प्रभावित कर सकती हैं। बालक को मित्र मंडली, क्योंकि मित्र मंडली अगर ख़राब होगी तो दोस्तों उसका अच्छा स्वास्थ्य नहीं, अच्छा मानसिक स्वास्थ्य नहीं होगा। दूसरी चीज़ अगर हम बात करें वातावरण, तो घर का माहौल का जो वातावरण है वो भी बहुत प्रभावित करता है। अगर अच्छा वातावरण नहीं है तो दिक्कतें आ सकती है। दूसरी चीज़ है प्रभावित करने वाले कारक इनमें से एक और हैं, जैसे कि वातावरण हो गया। माफ़ी चाहता हूँ दोस्तों, बीच में लाइट चली गई थी, उसके लिए उसको सेट किया। तो दोस्तों हम बात कर रहे थे मित्र मंडली पर। मित्र मंडली भी प्रभावित करती है क्योंकि अच्छे मित्र होंगे, अच्छा मानसिक स्वास्थ्य भी होगा आपका। दूसरा बात है शिक्षण विधियाँ। एक बच्चे के सामने टीचर किस तरह से पढ़ाता है, आ, उसकी विधियाँ किस तरह की हैं, ये सब मैटर करती हैं। शिक्षक भी मैटर करता है, शिक्षक का व्यवहार भी उसके ऊपर बहुत बड़ा मैटर करता है कि शिक्षक का व्यवहार कैसा है एक बच्चे के प्रति, ये सब चीज़ें उसको प्रभावित करती हैं उसके मानसिक स्वास्थ्य को लेकर। उसके घर का माहौल कैसा है, ये सब भी चीज़ें उसके ऊपर डिपेंड करती है। और उनके आसपास जो भी पड़ोसी हैं उनका किस तरह का पड़ोस है, ये सब चीज़ें एक बच्चे के मानसिक स्वास्थ्य पर प्रभावित करते हैं। तो ये सब चीज़ों का हमें ध्यान रखना चाहिए। दूसरी चीज़ है शिक्षक को क्या-क्या चीज़ें हैं जो प्रभावित करती हैं। देखिए शिक्षक की सैलरी कम होना भी, क्योंकि कई बार काम ज़्यादा होता है और शिक्षक की सैलरी कम होती है, तो ऐसी स्थिति में वो बहुत बड़ी प्रभावित करती है उनके मानसिक स्वास्थ्य को, क्योंकि वो टेंशन में रहता है, फिर टेंशन होने लग जाती है और काम कहीं मिलता नहीं, तो ऐसी स्थिति में भी ये प्रभावित करता है। दूसरी चीज़ आती है शिक्षक को कि उसके कार्य का अधिकार कितना है, क्योंकि कई बार क्या होता है आपको शोषण किया जाता है। बहुत सी ऐसी जगह आपने देखने को मिली होगी वहाँ पे शोषण होता है, उनको ज़्यादा अधिकार नहीं दिए जाते काम करने का। दूसरी चीज़ होती है जैसे कि आप एक टीचर देखा होगा कहीं और काम करने नहीं दिया जाता, तो ऐसी स्थिति भी उनके मानसिक स्वास्थ्य को प्रभावित करती है। घर का माहौल, घर में माहौल कैसा है वो भी शिक्षक के व्यवहार पर निर्भर करता है, क्योंकि वो घर पर ही तो तैयारी करके आता है, या चलो ना भी आता हो तो भी अगर घर में अच्छा सुकून का माहौल है तो वो अच्छे से पढ़ा सकता है स्कूल में बच्चों को आके। तो ये सब चीज़ें उनको मैटर करती हैं शिक्षक को। और साथ में उनकी जिस तरह से वो किन के साथ रहता है, ये सब चीज़ें भी बड़ी मैटर करती हैं। किस तरह का माहौल उसके साथ जो परिवार का हो चाहे आस पड़ोस का हो, ये सब चीज़ें बड़ा महत्वपूर्ण रोल निभाती हैं।
दोस्तों ये ही मानसिक और शारीरिक स्वास्थ्य के बारे में ज़्यादा बड़ा टॉपिक नहीं था। हमने बात यही है कि स्कूल में सभी ये चीज़ें हमें ध्यान रखनी चाहिए कि अच्छा सामंजस्य कैसे बैठाना है, बच्चों को हो चाहे टीचर हो, सबका ये ध्यान रखना चाहिए कि उनके ऊपर किस तरह का मानसिक स्वास्थ्य है, किस तरह का नहीं है, क्या-क्या ऐसी चीज़ें हैं, ये सब चीज़ें उनका ध्यान रखना चाहिए और अच्छी तरह से स्कूल के जो भी हमारी शिक्षण है वो अच्छी तरह से फिर करवाना चाहिए, क्योंकि ताकि हमारे जो पढ़ाई है वो प्रभावित न हो सके। उम्मीद करता हूँ वीडियो अच्छी लगी होगी। अच्छी लगी है तो दोस्तों लाइक और शेयर ज़रूर करें। धन्यवाद। फिर नेक्स्ट वीडियो में हम एक बार फिर से मिलेंगे, तब तक के लिए शुक्रिया। लाइक और सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you.